हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो क्या आपको भी मेरी तरह लंबे बाल बहुत पसंद है? क्योंकि मुझे लंबे बाल बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं घर पर ही कुछ ना कुछ रेमेडीज़ करती रहती हूँ। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं, आज कौन सी रेमेडी हम स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम ये मेथी दाना ले लेंगे और इसके अंदर दालचीनी ले लेंगे, आधा या एक टुकड़ा। तो हम इसको रात भर सोक करके रख देंगे, यानी रात भर इसको भिगो के रख देंगे हम। सो now that हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ हमें ये मेथी दाना और ये दालचीनी लेनी है जो कि हमारे घर में अवेलेबल होती हैं ईजिली। हमें सिर्फ इसको सोक करना है रात भर, इसके बाद हम इसको यूज़ करेंगे। यूज़ करने का तरीका मैं आपको इसमें बता देती हूँ। You know सबसे अच्छी रेमेडी मुझे मेथी दाने की ही लगती है, क्योंकि इसमें स्मेल वगैरह नहीं होती है और ये बालों को बहुत ज़्यादा अच्छा और स्ट्रॉन्ग बनाता है और बहुत ज़्यादा हेल्प भी करता है बाल को शाइन करने के लिए और लंबाई के लिए। मतलब मैं क्या ही बताऊँ, इसके बहुत ज़बरदस्त फ़ायदे हैं, इसमें काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो चलिए हम अप्लाई करते हैं बालों में। तो हम अपने बालों को अच्छी तरह सुलझा लेंगे ताकि हमारे बालों में ये रेमेडी पूरी तरह से अप्लाई हो जाए और पूरे रूट्स में पहुंच जाए। तो गाइस, घर के अंदर काफ़ी शोर हो रहा था, तो इसलिए मैं सीढ़ियों पर आकर ये वीडियो शूट कर रही थी, क्योंकि मैं अंदर नहीं बना पा रही थी, इसलिए मैं सीढ़ियों पर आकर बैठ गई और यहीं मैं शूट करना स्टार्ट कर दिया। So leave it, I was very worried about hair fall, so that मैंने ये रेमेडीज़ वगैरह स्टार्ट करी। तो आप बालों को अच्छे से सुलझा लीजिए। बालों को जो सुलझाने का सबसे अच्छा तरीका वो मैं आपको बता देती हूँ। आप बालों को हेयर लेंथ जो होती है वहाँ से आप सुलझाना स्टार्ट करिए ताकि बाल अच्छे से सुलझ जाए और पेन भी ना हो बालों में। तो मैं बालों को ऐसे ही सुलझाती हूँ, हेयर लेंथ से ही सुलझाती हूँ, जिससे अच्छे तरीके से सुलझ जाते हैं बाल। तो आइए हम अप्लाई करते हैं। बालों को दो हिस्सों में हम बांट लेंगे। दो पार्टीशन में करने के बाद आप इसमें अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं जो आपने रेमेडी बनाई है। तो आइए हम इसमें अप्लाई करते हैं। मेथी के बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं अगर आप बालों में ट्राई करते हैं, कोई हेयर पैक लगाकर या मतलब मास्क बनाकर, कुछ भी तरीके से अगर आप मेथी को बालों में लगाते हैं तो इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं, क्योंकि जो बालों का वॉल्यूम होता है वो बहुत ज़्यादा होता है और अच्छा हो जाता है पहले के अकॉर्डिंग। अगर आप इसको वन मंथ ट्राई करते हैं तो पर्सनली रिज़ल्ट देख सकते हैं आप इसको अप्लाई करने के बाद। इसमें मतलब कि जो बालों की थिकनेस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और बाल बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं। जो प्रीमेच्योर ग्रे हेयर होते हैं उसकी भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, वो भी ख़त्म हो जाते हैं। तो चलिए हम इसको लगाना स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हम एक चीज़ करेंगे, कैस्टर ऑयल ले लेंगे। इसके अंदर हम थोड़ा सा आधा चम्मच कैस्टर ऑयल डालेंगे, क्योंकि कैस्टर ऑयल बहुत ज़्यादा थिक होता है, इसलिए हम इसको सिर्फ आधा चम्मच ही डालेंगे। और ये बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। आजकल जो मार्केट में ऑयल वगैरह मिलते हैं हेयर ऑयल, उसमें भी कैस्टर ऑयल का भी यूज़ होता है, थोड़ा बहुत कैस्टर ऑयल उसके अंदर भी होता है। जो कैस्टर ऑयल है वो बालों को बहुत तेज़ी से बढ़ाता है, इसलिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। इसलिए मैंने थोड़ा सा मेथी दाने के पानी के अंदर कैस्टर ऑयल डाल लिया था। अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
ताकि ये ऑयल इसके अंदर मिक्सअप हो जाए। फिर हम इसको अप्लाई करेंगे बालों के अंदर। आप चाहे तो वीक में इसे दो या तीन बार कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा भारी रेमेडी नहीं है कि नहीं कर पाएँगे। सिर्फ मेथी दाना है और दालचीनी है और इसको रात भर सोक करके फिर मॉर्निंग में इसको अपने बालों में अप्लाई कर लेना है नहाने से पहले। तो आप इसको 20 से 25 मिनट अपने बालों में रहने दीजिए। इसके बाद बालों को किसी भी माइल्ड शैम्पू से वॉश कर लीजिए आप। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको पूरे बालों में अप्लाई कर लिया है और मतलब सही लग रहा था लगाने के बाद। आपको तो पता ही है कि मेथी में ऐसी कितनी सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो बालों के हेयर फॉल को रोकती है, बालों को स्ट्रॉन्ग बनाती है, बालों को शाइन करती है, मजबूत करती है। तो इसमें काफ़ी सारी ऐसी बहुत सी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। एंड कैस्टर ऑयल के बारे में तो आपको पता ही है, ये बालों की थिकनेस को बढ़ाता है और बहुत जल्दी बालों को ग्रो करने में हेल्प करता है। रेमेडी मैं थोड़ी एक्स्ट्रा बनाती हूँ ताकि मैं अपनी सिस्टर्स को लगा सकूँ, इसलिए मैं अपनी सिस्टर्स को भी अप्लाई कर देती हूँ रेमेडीज़ वगैरह, ताकि उनके भी बाल बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगे। तो मैं किसी दिन आपके सिस्ट-, अपनी सिस्टर्स के हेयर्स आपको दिखाऊंगी कि मेरी सिस्टर्स के हेयर्स कैसे हैं, क्योंकि मैं रेमेडी उनके भी लगाती हूँ ताकि उनके भी बाल अच्छे लगे। तो गाइज़ आपको मेरे बाल कैसे लग रहे हैं अप्लाई करने के बाद, इसके बाद मैं इनको वॉश कर दूँगी आधे घंटे के बाद। तो गाइज़ आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर भी कर देना। और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूले ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में गाइस। और आप बैकग्राउंड बिल्कुल भी इग्नोर कर दीजिए क्योंकि मैं रेमेडी कहीं भी बनाना स्टार्ट कर देती हूँ, जहाँ पे भी मैं कंफर्ट होती हूँ मैं वहाँ पे ही रेमेडीज़ बनाना स्टार्ट कर देती हूँ, क्योंकि जब इधर उधर शोर शराबा होता है तो मैं कहीं भी लेकर बैठ जाती हूँ कैमरा और शूट करना स्टार्ट कर देती हूँ। तो बाय गाइस।